हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले कि ये दो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों को देखिए। इस वीडियो में दो ट्रेंडिंग टॉपिक के बारे में जानेंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग। सॉफ्टवेयर फील्ड में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो सिर्फ एक इंसान कर सकता है, लेकिन जब से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग जैसी टेक्नोलॉजीज़ आई तब से इंसानों के काम को करने के लिए सर्वर्स या मशीन्स में रोबोटिक एप्लीकेशंस बनाकर इंस्टॉल किए जाते हैं जो ह्यूमन की जगह अपना काम करते हैं। यानी कि जहां इंसानों का काम मशीन करता है उसे कहा जाता है रोबोटिक एप्लीकेशन। अब ऐसा ज़रूरी नहीं होता है कि हर काम जो इंसान कर सकता है वो सारा काम रोबोटिक एप्लीकेशन करे, लेकिन सॉफ्टवेयर के फील्ड में नब्बे परसेंट जो वर्क्स होते हैं जो इंसान हैंडल करते हैं उनको आपका रोबोटिक एप्लीकेशन भी हैंडल कर सकता है। और इस तरह के रोबोटिक एप्लीकेशंस को बनाने के लिए हम ai और एम एल यानी कि मशीन लर्निंग टेक्नोलॉजी को सीखते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के माध्यम से रोबोटिक एप्लीकेशन बनाकर किसी भी कॉमन एप्लीकेशन फंक्शनैलिटी में इंस्टॉल किया जा सकता है। हो सकता है वो मोबाइल का एप्लीकेशन हो, वेबसाइट में भी इंटीग्रेट किया जा सकता है, आप अपने वेब सर्वर में भी इंटीग्रेट कर सकते हो। लेकिन ऐसा तभी पॉसिबल होता है जब आपके एप्लीकेशन वेबसाइट और सर्वर्स के पास डेटाओं का कलेक्शन हो। अब यहाँ पे डेटाओं के कलेक्शन का मतलब क्या हो गया, ज़रा उसको जानिए। जनरली अगर किसी इंसान को कुछ सीखना है तो वो बुक्स या किसी और मटेरियल का इस्तेमाल करेगा सीखने के लिए। यानी कि हर मायने में अगर कोई भी इंसान या कोई भी चीज़ कुछ सीखना चाहता है तो उन्हें किसी न किसी चीज़ की सहायता लेनी होगी। वैसे ही रोबोटिक एप्लीकेशंस भी अपने आप तभी इंसान का काम करते हैं मशीनों के माध्यम से जब उनको डेटाओं के माध्यम से कुछ सिखाया जाए। अब मशीन लर्निंग का मतलब ही है कि जहां मशीन कुछ सीखे खुद से, लेकिन मशीन सीखेगा किससे? जो डेटा आपके पास है उसी से। अब ये डेटा कोई ऑर्डिनरी नहीं होगा, audio, video, M P three ये सब डेटा आप रख लोगे तो ऐसा नहीं है कि मशीन उससे सीख जाएगा। अब एक्सपेक्ट कीजिए कि आप अपने यूज़र को रिकमेंडेड प्रोडक्ट दिखाना चाहते हो, तो इसका मतलब आपके पास यूज़र क्या पसंद करता है क्या नहीं पसंद करता है उस तरह की डेटाओं का कलेक्शन तो होना चाहिए। अब यूज़र का प्रोफाइल फ़ोटो अगर आप स्टोर कर लेते हो, तो क्या रोबोटिक एप्लीकेशन उसके लिए इंटीग्रेट किया जा सकता है? नहीं। एक प्रॉपर डेटा रोबोटिक एप्लीकेशन को देंगे तभी मशीन सीख पाएगा उससे। अब जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया है कि एप्लीकेशन वेबसाइट या सर्वर के माध्यम से आप रिकमेंडेड प्रोडक्ट को यूजर को डिस्प्ले करना चाहते हो, तो पहले तो आपको यूजर के बिहेवियर को ऑब्जर्व करना होगा, फिर आपको उन सभी डेटाओं को स्टोर करना होगा जिसे यूजर सर्च कर रहा है, पसंद कर रहा है, नापसंद कर रहा है, और उसके बाद आपको अपने रोबोटिक एप्लीकेशन को देना होगा। अब ये रोबोटिक एप्लीकेशन अपने मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के माध्यम से अपने आप को ट्रेन करेगा, सिखाएगा खुद और प्रिपेयर करेगा, ताकि अगली बार जब ये यूजर आपके एप्लीकेशन पे या वेबसाइट पे दोबारा विजिट करे तो उसे वही रिकमेंडेड प्रोडक्ट दिखाया जाए। यहाँ क्या जाना आपने, सिंपल शब्दों में क्या होगा क्या नहीं होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग टेक्नोलॉजी से। लेकिन बुक्स में पढ़ेंगे, इंटरनेट पे सर्च करेंगे, क्या मिलेगा? न्यूरल नेटवर्क्स क्या होता है, डेटा साइंस क्या होता है, बिग डेटा क्या होता है, ये सब चीज़ पढ़ते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग में। ये सब चीज़ इसमें पढ़ते हैं, लेकिन एक प्रॉपर वे में, क्योंकि ए के बाद बी, बी के बाद सी, फिर सी के बाद डी। डायरेक्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के अंदर रोबोटिक एप्लीकेशंस ही नहीं बनाते हैं, हमें प्रॉपर रूप से सीखना पड़ता है। पहले डेटा की नॉलेज लेनी पड़ती है और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जितना अच्छा मैथमेटिक्स उतना अच्छा रोबोटिक एप्लीकेशन। अगर आपकी मैथमेटिक्स कमज़ोर है तो समझिए आप उसी लायक एप्लीकेशन बना पाओगे। जितना ज़्यादा मैथमेटिक्स स्ट्रांग होगा उतना बेहतरीन अचीव कर पाएंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के फील्ड में। ये चीज़ हम लोग अपने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के ऑनलाइन क्लासेस में भी पढ़ाते हैं, लेकिन बच्चों को उतना मैथमेटिक्स पढ़ा दिया जाता है जिनसे मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे अच्छी तरह से काम कर सके। डायरेक्ट हम आपको मशीन लर्निंग की ट्रेनिंग नहीं देते हैं। सो, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो टू थाउजेंड नाइनटीन में ही इनरोल करें, क्योंकि टू थाउजेंड नाइनटीन में इसका फ़ी यही पे करनी होगी आपको। लेकिन टू थाउजेंड ट्वेंटी में मशीन लर्निंग और अमेजोन वेब सर्विसेज की वजह से हमारी जो कोर्स की फ़ी है वो काफ़ी बढ़ जाएंगी। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते तो हमारे एग्जीक्यूटिव को ऑफिस आवर में कॉल करें, वो डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे। wap institute की वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।